Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, पिछले दो दिन से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर रहा हूं, ना मैं कुछ अपडेट दे रहा हूं, क्योंकि मेरी तबीयत ख़राब थी। एंड पिछले दो दिन में तो मैं प्रीमियम ग्रुप में तो ट्रेड देना ही पड़ता है, तो मैं पिछले दो दिन से प्रीमियम ग्रुप में तो ट्रेड दिया मैं, पर मैं अपने फ्री टेलीग्राम ग्रुप चैनल में जहां तक अपडेट देना था वहां तक अपडेट दिया। मैं दो से तीन पोजिशनल कॉल्स दिया था, वो दो से तीन पोजिशनल कॉल भी हमारे प्रॉफिट बुकिंग हो चुके। आईआरसीटीसी दिया था, आईआरसीटीसी भी प्रॉफिट बुकिंग हो चुका। एंड मैं आंध्रा पेपर दिया था, आंध्रा पेपर भी प्रॉफिट बुकिंग हो चुका। दोस्तों, अभी हम लोग जानेंगे कि कल Nifty 50 में क्या होगा और Nifty 50 के अंदर हम लोग क्या कल पोजीशन देख के चल सकते हैं। दोस्तों, कल मैं एक स्मॉल बाइंग के बाद कल मैं एक स्मॉल बाइंग के बाद फिर से सेलिंग ही देख रहा हूँ। क्यों देख रहा हूँ? क्योंकि मैं आपको अपने पिछले वीडियो में समझाया था, क्या बोल के समझाया था मैं आपको कि भाई पोजीशन Nifty में शार्प सेलिंग है और इसको चाहिए 200 ईएमए का सपोर्ट। क्या चाहिए? 200 ईएमए का सपोर्ट चाहिए। तो 200 ईएमए का सपोर्ट कहाँ पे है? 19700 पे है। अगर ये सपोर्ट नहीं मिला तो फॉल हो जाएगा। और शार्प सेलिंग का इंडिकेशन मैं आपको कब दिया था? शार्प सेलिंग का इंडिकेशन मैं आपको ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई, ट्वेंटी नाइन्थ जुलाई को ही मैं दिया था। आप देख सकते हैं 19800 अगर पार नहीं कर रहा है तो शार्प सेलिंग कंटिन्यू बिलो 19800, ये मैं आपको बताया था अपने पिछले वीडियो में। तो आप पिछले वीडियोस पूरे देख रहे हैं तो आज मैं जो एनालिसिस करूंगा वो आपको समझ में आएगा दोस्तों, ठीक है। और कंटिन्यूस वीडियोस देख रहे हैं तो आपको लेवल्स भी समझ में आएंगे। और जो लेवल्स मैं सुबह फ्री टेलीग्राम ग्रुप में with technical analysis levels provide करता हूं उसके बेसिस पे ही मैं प्रीमियम ग्रुप्स में ट्रेड भी देता हूं एंड फ्री टेलीग्राम ग्रुप में भी ट्रेड देता हूं दोस्तों। तो पहले हम लोग लेवल ड्रॉ करेंगे। यह है ब्रेकआउट, इसको पार नहीं कर पाया, फॉल। दूसरा हमारे पास है ब्रेकडाउन, यहाँ पे जो गैप डाउन के पास है, जो प्रीवियस टाइम मल्टीपल सपोर्ट पकड़ के सस्टेन कर रहा था। अभी सुबह गैप डाउन होने के बाद हमें Nifty 50 थोड़ा लेट कंफर्मेशन दिया सेलिंग का, क्योंकि यहाँ पे ये ब्रेकआउट नहीं बनाया ना ब्रेकडाउन नहीं बनाया, डायरेक्ट फॉल। यहाँ पे ये ब्रेकडाउन बनाया। पर अगर आप बैंक Nifty देखेंगे तो बैंक Nifty के अंदर सुबह फर्स्ट मार्केट में ही 10 बजे के अंदर हम लोगों को ब्रेकडाउन दे दिया, तो Nifty थोड़ा लेट कंफर्मेशन दिया है कि इंडेक्स फॉल करेगा।
अभी कल के लाइव मार्केट में एमएसीडी देख रहा हूं तो बाइंग दिख रही है, आपको बाइंग दिख रही है, पर ये इम्प्रॉपर बाइंग है। पहले ब्रेकडाउन से रिजेक्शन होगा, फिर नीचे आएगा, ब्रेकआउट से सपोर्ट पकड़ के ही ऊपर जाएगा। डायरेक्ट रैली देना इम्पॉसिबल है। अगर गैप अप भी हुआ तो पहले सेलिंग है, बाद में बाइंग है। And one day candle chart analysis अगर हम लोग कर रहे हैं तो one day candle chart analysis में ऑलरेडी Nifty 50 अपने प्रीवियस ब्रेकडाउन के नीचे कंफर्मेशन दे दिया है कि स्टॉक इंडेक्स यहाँ से नीचे गिरेगा। तो मैं Nifty 50 का जो सेलिंग देख रहा हूँ, प्रेशर वो देख रहा हूँ, ये तो Nifty बैंक का है, ये Nifty 50 का देखो, Nifty 50 का कंफर्मेशन यहाँ पे प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल कंफर्मेशन हो चुका है और मैं इसके अंदर सेलिंग देख रहा हूँ यहाँ तक जो आज कंप्लीट हुआ है। एंड इसके बाद जो कल अगर लाइव मार्केट में नीचे गैप डाउन हुआ या गैप अप भी हुआ, होकर नीचे ओपनिंग कर कर नीचे क्लोजिंग कहीं पर भी दे रहा है, नीचे ओपनिंग गैप डाउन होकर नीचे ओपनिंग नीचे क्लोजिंग दे रहा है तो फॉल है। अगर नीचे ओपनिंग ऊपर क्लोजिंग दे रहा है तो फिर साइडवे मार्केट चलेगा। तो मेरा सजेशन है कि मैं Nifty 50 को देख रहा हूँ यहाँ पे 18855 पे, और मैं Nifty 50 के अंदर ऊपर के लेवल नहीं देख रहा हूँ, ऊपर के लेवल देख रहा हूँ तो टोटली मैं बायर ट्रैपिंग लेवल्स देख रहा हूँ दोस्तों। तो यही था एनालिसिस मेरा Nifty 50 पे। अगर आपको इंडेक्स पे एनालिसिस समझ में आया तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.